हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का SDbirjwasiRasoi में। बृजवासी रसोई में आज बनने वाली है एक ऐसी डिलीशियस रेसिपी जिसका चस्का आपको एक बार लग गया तो फिर वो कभी नहीं जाएगा। वैसे आप देख के समझ ही गए होंगे कि हम आज क्या बनाने वाले हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक गिलास और गिलास के ऊपर मैं लगा रही हूँ घी। आप यहाँ पर कोई भी ऑयल लगा सकते हो। अक्सर जब हम रोटियाँ बनाते हैं तो आटा बच जाता है, तो इस जगह पर मैं वही आटा यूज़ कर रही हूँ। एक गिलास के ऊपर मैंने इस आटे को पेस्ट कर लिया है। आपको इसी तरीके से पेस्ट करना है जैसे मैं कर रही हूँ, आप देख सकते हो। आटे को गिलास के ऊपर पेस्ट करने के बाद हम इसमें करेंगे छोटे-छोटे होल। तो देखिए मैंने इसमें होल कर लिए हैं। अब हम चलते हैं गैस की तरफ और गैस पर हमने रखी है एक कढ़ाई। कढ़ाई में हमने किया है रिफाइंड ऑयल और इसमें हम इसको फ्राई करेंगे। हमें ग्लास को पलटते हुए इसको फ्राई करना है। तो वैसे आप समझ ही गए होंगे कि हम क्या बना रहे हैं। तो जी हम कुल्हड़ बना रहे हैं। पिज़्ज़ा तो आपने बहुत खाया होगा और kulhad pizza भी बहुत खाया होगा, पर क्या कभी गुथे आटे से आपने कुल्हड़ बनाकर और उसमें पिज़्ज़ा खाया है? नहीं खाया है ना। तो आज हम बनाने वाले हैं हेल्दी टेस्टी kulhad pizza. तो अब आप देखिए ये हमारा बिल्कुल सिक चुका है और इसे हम बाहर निकाल लेंगे और अब हम इसे ठंडा करेंगे। गरम-गरम नहीं निकालना है, इसे थोड़ा ठंडा करके और ऐसे घुमाते हुए आसानी से निकल जाएगा। तो आप देख सकते हो कि हमारा आटे का कितना अच्छा kulhad pizza बनकर तैयार हुआ है। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि इतना तामझाम करने की क्या ज़रूरत है, क्योंकि पिज़्ज़ा तो हम मिट्टी के कुल्हड़ में भी बना सकते हैं। हाँ, हम बना सकते हैं, लेकिन मिट्टी के कुल्हड़ को हम पिज़्ज़ा खाने के बाद फेंक देते हैं, लेकिन इसको हम यहाँ पर फेंकेंगे नहीं, हम इसको साथ में खाएंगे भी। तो बनी ना एक हेल्दी टेस्टी रेसिपी। इसको बनाने के बाद हमने यहाँ पर लिए हैं कुछ सब्जियाँ। सबसे पहले हम प्याज को कट करेंगे और प्याज को हम बिल्कुल बारीक स्लाइस में कट करेंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर ली है सिमला मिर्च। सिमला मिर्च को हम छोटी-छोटी क्यूब्स में कट करेंगे। यहाँ पर सब्जी आप अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हो, आपको जो सब्जी पसंद है आप वो यहाँ पर ऐड करें। इसके बाद हमने टमाटर लिया और टमाटर को हमने कट करके उसके बीच वाले पार्ट को निकाल देंगे जिसमें बीज होते हैं। टमाटर को कट करने के बाद अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने एक कढ़ाई को रखा है। कढ़ाई को करते हैं हम प्री हीट। कढ़ाई को प्री हीट करने के बाद मैंने इसमें हाफ टिक्की बटर की डाली है। आप इसमें और ज़्यादा भी डाल सकते हो, पर इतना ही इनफ रहेगा। उसके बाद हम इसमें प्याज को डालेंगे। प्याज को हम हल्का सुनहरा होने तक फ्राई करेंगे। सिर्फ हमें प्याज का कच्चापन निकालना है, इसको हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। प्याज को हल्का रोस्ट करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कटी हुई सिमला मिर्च। सिमला मिर्च को भी हमें कुछ सेकंड के लिए ही रोस्ट करना है। सब्जियों को हम यहाँ पर इसलिए रोस्ट कर रहे हैं क्योंकि हम पिज़्ज़ा को कढ़ाई में बनाएंगे बगैर ओवन के। जब हम पिज़्ज़ा ओवन में बनाते हैं तो सब्जियों को रोस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं होती।
शिमला मिर्च को रोस्ट करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर को भी हमें सिर्फ कुछ सेकंड के लिए ही रोस्ट करना है। इसके बाद हम इन्हें एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सब्जियों को बाउल में निकालने के बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ स्वीट कॉर्न, और स्वीट कॉर्न यहाँ पर ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप डालें, नहीं है तो नहीं डालें। यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ ब्रेड। ब्रेड को यहाँ पर मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में डाल रही हूँ। इसकी जगह पर आप यहाँ पर पिज़्ज़ा बेस भी डाल सकते हो। बस पिज़्ज़ा बेस को आप छोटे-छोटे टुकड़े करके उसे पहले तवे पर ड्राई रोस्ट कर लेना। उसके बाद आप अपनी सब्जियों में पिज़्ज़ा बेस को ऐड करना। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कुछ फ्लेवर्स। फ्लेवर्स के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं चिली फ्लेक्स, साथ में लिए ऑरिगेनो और उसके साथ में लिया है मैंने स्वीट बेसिल। फ्लेवर्स को ऐड करने के बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ मोयो सॉस। मैंने यहाँ पर सिंपल मोयो सॉस यूज़ की है। अगर आपके पास तंदूरी सॉस है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पर ऐड की है पिज़्ज़ा सॉस। अब हम इन सबको अच्छे से मिलाएंगे। और हाँ, अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो कोई नहीं, क्योंकि मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगी जिससे आप पिज़्ज़ा सॉस बहुत आसानी से घर पर ही बना सकते हो, वो भी दो सेकंड के अंदर। तो अब देखिए हम पिज़्ज़ा सॉस घर पर कैसे बना सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। इसके लिए हमने यहाँ पर लिए टमाटो सॉस। टमाटो सॉस में मैंने डाले हैं थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और साथ में काला नमक, और उसी के साथ मैंने थोड़ी सी ऑरिगेनो भी डाली थी। और इन सबको हम आपस में अच्छे से मिला लेंगे इसमें। अब यहाँ पर मैंने मिलाई है इसमें थोड़ी सी स्वीट बेसिल। स्वीट बेसिल को मिलाने के बाद हम इन्हें अच्छे से मिलाएंगे। तो ये देखिए हमारी पिज़्ज़ा सॉस बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसे मिलाएंगे अपनी पिज़्ज़ा की स्टफिंग में। अगर आप इसी तरीके से पिज़्ज़ा सॉस घर पर बनाकर और पिज़्ज़ा की स्टफिंग में डालोगे तो उसमें बहुत टेस्ट आता है, इतना टेस्ट आता है कि मैं उसके जवाब भी नहीं दे सकती। यकीन मानिए, अगर आपने एक बार इस तरीके से पिज़्ज़ा की स्टफिंग बना ली ना तो आप उसका टेस्ट कभी नहीं भूल पाओगे। चलिए अब हम चलते हैं पिज़्ज़ा बनाने के सेकंड स्टेप की तरफ। यहाँ पर मैंने गैस पर एक कढ़ाई रखी है और कढ़ाई में मैंने लिया है नमक। ये तकरीबन एक से डेढ़ कटोरी नमक होगा। इसे हम कढ़ाई में प्री हीट करेंगे। जब तक हमारा नमक प्री हीट होता है तब तक हमने जो पिज़्ज़ा की स्टफिंग तैयार की थी उसे हम कुल्हड़ में सेट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ मिट्टी के कुल्हड़ लिए हैं। पहले मैं इनमें पिज़्ज़ा बनाऊंगी, उसके बाद जो हमने आटे का कुल्हड़ बनाया था उसमें पिज़्ज़ा बनाऊंगी। तो यहाँ पर मैं सभी कुल्हड़ में पिज़्ज़ा स्टफिंग को डालने के बाद इसके ऊपर से डाल रही हूँ हम सबकी पसंद चीज़, क्योंकि चीज़ के बिना तो लगता है ना जैसे पिज़्ज़ा बिल्कुल अधूरा अधूरा हो।
तो अब चीज़ को ऐड करने के बाद मैं चीज़ के ऊपर थोड़ी सी स्टफिंग को ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मैं इसे बनाने वाली हूँ बिल्कुल ऐसा ही पिज़्ज़ा जो हमें किसी रेस्टोरेंट में या किसी स्ट्रीट कॉर्नर पे या फिर किसी पिज़्ज़ा हट में मिलता है। तो अभी आप देखिए कढ़ाई हो चुकी है हमारी प्री हीट। मैंने इसमें लगाया है एक स्टैंड। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो इसकी जगह पर आप कोई भी कटोरी लगा सकते हो। स्टैंड के ऊपर मैंने रखी है एक प्लेट और प्लेट के ऊपर मैंने रख दिए हैं अपने पिज़्ज़ा कुल्हड़। अभी हम इनको तीन मिनट के लिए किसी प्लेट से ढक देंगे। तो तीन मिनट बाद आप फ्रेंड्स देख सकते हो कि हमारे पिज़्ज़ा कुल्हड़ बिल्कुल रेडी हो चुके। तो अभी इनको रख लेते हैं हम साइड में। अभी आप देख सकते हो कि हमारा पिज़्ज़ा कितना अच्छे से बनकर तैयार हुआ है। अभी आप सोच रहे होंगे कि ये तो मैंने चार रखे थे, लेकिन यहाँ पर तीन ही हैं, क्योंकि ये सबको इतने अच्छे लगते हैं तो एक हमने इसमें से पहले ही खा। तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं बनाती हूँ आटे वाले कुल्हड़ पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा को। इसको भी हम तीन मिनट के लिए ढककर रखेंगे। जब तक हमारा ये पिज़्ज़ा बन रहा है तब तक मैं आपको एक ट्रिक और बता देती हूँ। अगर आप चाहते हो आटे वाला कुल्हड़ बहुत क्रिस्पी बने तो आप आटे में एक चम्मच घी और एक पिंच नमक को अच्छे से मसल के मिलाना, क्योंकि ये वाली क्लिप मैं आपको स्टार्टिंग में दिखाना भूल गई थी, तो आप इसमें एक चम्मच घी अच्छे से मिला लेना। तो आप देख सकते हो तीन मिनट बाद हमारा पिज़्ज़ा बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। देखते ही मुंह में पानी आ रहा है ना। तो भाई हमसे तो वेट नहीं हो रहा, हम करते हैं पिज़्ज़ा को एंजॉय। और हाँ गाइज़, अगर आपको मेरी आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपको एक टेस्टी, हेल्दी, चटपटी रेसिपी के साथ।